पंजाब किंग्स का चमत्कार 18.4 ओवर में ही हासिल किया T20 इतिहास का सबसे बड़ा लक्ष्य। जी हाँ दोस्तों, पंजाब किंग्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ ईडन गार्डन्स में खेले गए मुकाबले में आठ विकेट से ऐतिहासिक जीत दर्ज की है। T20 क्रिकेट और आईपीएल के इतिहास का ये सबसे सफल रन चेज बन गया है। कोलकाता नाइट राइडर्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में छह विकेट खोकर दो सौ इकसठ रन बनाए थे। इसके जवाब में पंजाब किंग्स ने जॉनी बेयरस्टो के शतक और प्रभसिमरन और शशांक के अर्धशतक की बदौलत मैच आठ गेंद शेष रहते हुए अपने नाम कर लिया। पंजाब ने 18.4 ओवर में दो विकेट खोकर दो सौ बासठ रन बनाए। दो सौ बासठ रनों के लक्ष्य का जवाब में पंजाब किंग्स ने अच्छी शुरुआत की। प्रभसिमरन सिंह और जॉनी बेयरस्टो के बीच पहले विकेट के लिए तिरानवे रन की साझेदारी हुई। प्रभसिमरन सिंह ने 20 गेंद में चौवन रन की पारी खेली, वह रन आउट हुए। इसके बाद रिली रोसो 16 गेंद में 26 रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद जॉनी बेयरस्टो और शशांक सिंह के बीच सैंतीस गेंद में नाबाद चौरासी रन की साझेदारी हुई। जॉनी बेयरस्टो अड़तालीस गेंद में आठ चौके और नौ छक्कों की बदौलत 108 रन बनाकर नाबाद लौटे। शशांक सिंह ने 28 गेंद में आठ चौक आठ छक्कों और दो चौकों की मदद से अड़सठ रन बनाए। कोलकाता की ओर से सुनील नारायण को एक विकेट मिला। कोलकाता नाइट राइडर्स ने सलामी बल्लेबाजों की शतकीय साझेदारी की बदौलत पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में छह विकेट खोकर दो सौ इकसठ रन बनाए थे। कोलकाता के लिए सबसे ज़्यादा रन पिछहत्तर फिल सॉल्ट ने बनाए। पंजाब की ओर से अर्शदीप सिंह को दो विकेट मिले। कोलकाता ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दमदार शुरुआत की है। सुनील नारायण और फिल सॉल्ट के बीच पहले विकेट के लिए 138 रन की साझेदारी हुई थी। सुनील नारायण बत्तीस गेंद में इकहत्तर रन और फिल सॉल्ट सैंतीस गेंद में पिछहत्तर रन बनाकर आउट हुए। आंद्रे रसेल ने 12 गेंद में 24 रन बनाए थे। वहीं वेंकटेश अय्यर ने 23 गेंद में उनतालीस रन की पारी खेली।